नमस्कार, मैं हूँ राजकुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल युवा भारत की शान। दोस्तों, विषय बहुत महत्वपूर्ण है। हम जिस देश में यानी लोकतांत्रिक देश में रहते हैं, वहाँ पर कुछ ऐसी संस्थाएँ हैं जिनकी जिम्मेदारी है कि वो लोकतंत्र की रक्षा करें। और लोकतंत्र में एक चीज़ यानी पक्ष और विपक्ष, यानी विपक्ष होगा तभी यानी वहाँ पे लोकतंत्र होगा, यह बात एकदम सत्य है। अभी पाँच राज्यों में चुनाव हुए हैं। कल से हम यानी एग्जिट पोल भी देख रहे हैं, बहुत कुछ देख रहे हैं। आज कुछ यानी जो घटनाएँ हुई है और एक दो दिन पहले भी हुई थी, यानी EVM की, यानी असंवैधानिक तरीके से EVM एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र की गई। अब वो यानी किसके फेवर में थी या क्यों की गई, हम उस मुद्दे पे नहीं जाएँगे। विपक्ष में, सत्ता पक्ष में आरोप प्रत्यारोप चलते रहते हैं और एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए ज़रूरी भी है कि यानी सत्ता पक्ष और विपक्ष एक दूसरे से ऐसी बहस करे। लेकिन लोकतंत्र में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है लोकतंत्र को बचाने की, कि अगर लोकतंत्र में कोई भी सत्ता पक्ष अगर कभी भी अहंकारी हो जाता है तो वह लोकतंत्र नहीं राजतंत्र बन जाता है। ऐसा मैं ये नहीं कहता हूँ कि अभी के समय में हुआ है, पहले भी एक दो बार ऐसी घटनाएँ हुई थी कि जहाँ पर जनता को ऐसा लगा था, यानी पुराने समय में, कि यानी सरकारें कुछ मनमानी कर रही है। लेकिन वर्तमान में जब हम ये देखते हैं कि हर बार जब चुनाव आते हैं तो यानी EVM को लेकर के एक बहुत बड़ा बवाल यानी खड़ा होता है। चुनाव तो पहले भी होते थे, सरकारें हार भी गई थी और यहाँ तक कि देश का प्रधानमंत्री जो था उसका चुनाव भी असंवैधानिक घोषित कर दिया गया था। बात इंदिरा गांधी की करेंगे जब उनके चुनाव को असंवैधानिक घोषित किया गया था। विपक्ष ने आरोप लगाए थे और यानी कोर्ट ने चुनाव को असंवैधानिक घोषित कर दिया था। बहुत से बड़े-बड़े नेता ऐसे थे जो यानी चुनाव बैलेट पेपर से चुनाव हार जाते थे, लेकिन ऐसा नहीं था कि उन्होंने कभी यह आरोप लगाया हो कि यानी चुनाव जो है उसको कहीं पे कैप्चर किया गया है। लेकिन अब पिछले हम 10 सालों की अगर बात लेके चलेंगे तो EVM पे आरोप लगाए जा रहे हैं और लगातार लगाए जा रहे हैं। ये नहीं है कि लगातार नहीं लगाए जा रहे।
पहली बात तो मैं एक यह क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आजकल ऐसा कोई सिस्टम नहीं बचा है कि जो यानी हैकिंग का उसमें प्रावधान नहीं हो या हैक नहीं हो सकता हो। विश्व की बड़ी बड़ी यानी जो विमान है, एयर डिफेंस सिस्टम है, हम यानी कई बार देखते हैं कि यानी उन अभी यूक्रेन में हुआ है, रूस में जो रक्षा मंत्रालय की जो वेबसाइटें थी वो तक यानी हैक कर ली गई थी। हमारे प्रधानमंत्री का ट्विटर अकाउंट हो गया, हैक हो गया था, बहुत से नेताओं के ट्विटर अकाउंट हो, हो जाए हैक हो जाते हैं। तो ऐसा कोई सिस्टम बचा ही नहीं है वर्तमान में कि जो हैक नहीं हो सकता हो। यह बात भी एकदम सत्य है। तो क्या लोकतंत्र को बचाने के लिए हम वापस बैलेट पेपर से चुनाव नहीं करवा सकते? यानी चुनाव कोई भी जीते उसमें यह नहीं है, लेकिन यह होना चाहिए कि लोकतंत्र में सभी लोग सहमत होने चाहिए कि हमने मैंने वोट दिया है, आपने वोट दिया है, वोट किसको दिया है यह जरूरी नहीं है, लेकिन मुझे यह होना चाहिए कि हाँ मैंने वोट दिया है और मेरा वोट जो है वो सही गया है। चुनाव कौन जीता है वो बाद की बात है, लेकिन मेरे वोट की वैल्यू उतनी ही है जितनी सामने वाले आदमी के वोट की वैल्यू है। मेरे मन में यह शंका नहीं रहनी चाहिए कि मैंने यार वोट दिया था और अब मैं ये देख रहा हूं कि ये EVM जो है वो यानी कहाँ पे जा रही है, वो कैसे सेट हो रही है, कौन क्या कर रहा है। ये मुद्दे तब खत्म हो जाएंगे जब चुनाव बैलेट पेपर से होंगे। अगर हमारे देश में विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है और इसके अंदर अगर ऐसे मुद्दों पर हम बहस नहीं करेंगे, और उस समय भी कितने तीन तीन चार चार दिन आपको ये यानी अचंभे आलम होगा, इस बात से आप आश्चर्यचकित होंगे कि तीन तीन चार चार दिन यानी बैलेट पेपर से वोटिंग यानी काउंटिंग चलती थी। एक दिन में वोट गिर जाता था, लेकिन जो वोटों की काउंटिंग होती थी वो तीन तीन चार चार दिन से होती थी। और दूसरा एक चीज और थी उस समय कि यानी जैसे आज वोटिंग हुई है तो जैसे ही वोटिंग खत्म होती थी उसी समय हाथों हाथ जो है वोटिंग प्रोसेस यानी मतगणना का प्रोसेस चालू हो जाता था। और एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए वो सबसे बड़ी यानी जरूरी बात यह थी कि हम हर पक्ष को यानी सहमत करना ही लोकतंत्र का सबसे बड़ा उद्देश्य होता है। तो मेरे देश के अंदर भी मैं ये चाहता हूं कि इस परंपरा को वापस शुरू किया जाए, बैलेट पेपर पे वापस आया जाए। ठीक है, समय लगेगा, लेकिन लोकतंत्र को बचाए रखना लोकतंत्र के ऊपर धब्बा लगने से ज़्यादा जरूरी है कि हमें ऐसे तरीके अपनाने चाहिए जिसमें सभी पक्ष सहमत हों। आज का जो सत्ता पक्ष है यह भी EVM का विरोध करता था। पुराने बयान आप चाहे भाजपा नेताओं के ले लीजिएगा, यह भी ऐसा नहीं है कि आज विपक्ष कर रहा है, पहले सत्ता पक्ष यानी अभी जो सत्ता पक्ष है वो नहीं कर रहा था, ये भी EVM का विरोध करते थे।
पहले ये जो सत्ता पक्ष है वो नहीं करता था, अब ये जो है ये इसके पक्ष में है और विपक्ष कह रहा है कि आप ये कीजिए। तो मैं ये नहीं कहता हूं कि कौन सी पार्टी किसके पक्ष में है, मैं ये कहता हूं कि अगर देश में लोकतंत्र को बचाना है, लोकतंत्र पे जो धब्बा लग रहा है और पूरा विश्व देख रहा है कि यानी विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, उसकी यानी सरेआम धज्जियां उड़ाई जा रही है, आखिर क्यों? सिर्फ एक EVM के पीछे। तो यार हम क्यों नहीं कर सकते इस चीज को, हम क्यों बदलाव नहीं कर सकते? एक कारण तो बता दीजिए। इतना ही है कि बैलेट पेपर पे साहब बैलेट पेपर छपवाने पड़ेंगे, अरे इतना पैसा तो EVM का भी लगता है। EVM क्या खराब नहीं होती? बैलेट पेपर तो बिल्कुल खराब नहीं होता, EVM तो खराब भी हो जाती है। हमने देखा होगा चार चार पाँच पाँच घंटे वहां पे एक EVM खराब हो गई, दूसरी मिली वो भी खराब हो गई, तो टाइम तो उसमें भी लगेगा ना। तो बैलेट पेपर से चुनाव क्यों नहीं हो सकते? सभी पार्टियां सहमत होगी, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, और सभी मतदाता सहमत होंगे कि हाँ ठीक है, मैंने जहां पे ठप्पा मार के आया हूं, मेरा वोट उसको गया है, कोई अंगुली नहीं उठा सकता, बैलेट पेपर को अलग अलग कीजिए, मतगणना करवा लीजिए। लोकतंत्र को अगर बचाना है तो लोकतंत्र के लिए मैं, मेरे ही पर्सनल राय है कि EVM को हटाना होगा। अगर आप सहमत हैं और लोकतंत्र को बचाने की मुहिम में आप चाहे किसी भी पार्टी के हो, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप कौन से दल के हैं, मैं कह रहा हूं आप चाहे किसी भी दल के हैं, हमारे देश के अंदर मैं ये कहता हूं कि सिर्फ लोकतंत्र को बचाना है, इस पे धब्बा नहीं लगे, इसके लिए इस EVM को हटा दिया जाए। वापस अगर बैलेट पेपर का प्रोसेस है, अगर इसको वापस अपना लिया जाए, कोई दिक्कत नहीं है। समय बहुत है हमारे पास, समय बहुत है, काम वही तो करना है। जो रिजल्ट आज चार घंटों में दे रहे हैं वो एक दिन में दे देंगे या अड़तालीस घंटे में दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लोकतंत्र बचना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप मेरे इस वीडियो से सहमत हैं तो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।